वैसे तो तुम्हें उम्मीद होगी Xbox Series X और PS5 के बारे में बात होनी चाहिए क्योंकि 2024 आ चुका है, लेकिन हम आज इस वीडियो में बात करेंगे PS4 और Xbox Series S के बारे में, क्योंकि ये वीडियो बजट यूजर्स के हिसाब से मैं बना रहा हूं और मेरे को बहुत ज्यादा कमेंट्स मिलते हैं कि 2024 में PS4 लेना चाहिए, Xbox Series S लेना चाहिए, क्योंकि इन दोनों की जो प्राइसिंग है ना वो लगभग आज की डेट में सेम आ चुकी है। अगर सेकंड हैंड के हिसाब से देखें, Xbox Series S भी हमारे को 22,000 to 25,000 में मिल जाता है और यहाँ पे PS4 Pro भी हमारे को 25,000 के आसपास मिल जाता है। और अगर और भी ज्यादा बजट टाइट है तो PS4 Slim भी आप ले सकते हो, जो कि हमारे को आज की डेट में 15,000 रुपए में आराम से मिल जाता है। इन तीनों कंसोल के बीच में बहुत बड़ी फाइट है कि भैया सस्ते में बढ़िया gaming करवा देते हैं, पर ले कौन सा, किसी के अंदर रेजोल्यूशन अच्छा है, किसी के अंदर टाइटल्स अच्छे हैं, किसी के अंदर फ्रेम रेट, किसी के अंदर SSD, HDD, बहुत सारी कंफ्यूजन है। सब हम इस वीडियो में कवर करेंगे। एंड ये भी बताऊंगा कि इन कंसोल को आपको क्यों नहीं लेना चाहिए। टाइम स्टैम्प वैसे दे रखे सारे नीचे, अगर आपको कोई चीज स्किप करके आगे देखनी हो तो आप जाके देख सकते हो, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप पूरी वीडियो देखो, एल्गोरिदम में पूरा सपोर्ट करो, तभी तो ज्यादा व्यूज आएंगे, तभी तो ज्यादा लोगों तक वीडियो पहुंचेगी। स्टार्ट करते हैं Xbox Series S और PS4 इन 2024। ये तो राइमिंग हो गया भाई साहब। और playstation में हमारे को तीन Variants मिलते हैं, PS4 Pro और PS4 Slim मेरे पास रखा ही है, एक PS4 Fat भी आता है जो सबसे पहले सबसे स्टार्टिंग में आता है, वो मैं आपको रिकमेंड करूंगा भाई आज की डेट में मत लेना, बहुत ही पुरानी मशीनरी हो चुकी है। सेकंड हैंड भी अगर लोगे तो या तो वो आपको रिपेयर्ड मिलेगा या बहुत ही घिसा पिटा मिलेगा, ज्यादा दिन चलेगा नहीं। तो अगर आप PS4 के लिए जाओगे ना, इस वीडियो के एंड में कंक्लूजन के बाद अगर आपका मन बनता है तो PS4 Slim या Pro के लिए जाना, ये बाद में रिलीज हुए थे, इनकी मशीनरी भी आपको अच्छी मिलेगी सेकंड हैंड मार्केट में। और भाई तुम में से बहुत लोगों ने मेरा फ्रेम पहचान लिया होगा कि भैया आज कुछ नया सा मसाला पहन रखा है। देखो तुम्हारा भाई कर रहा है फुल हसल, कहां से चैनल हमने शुरू किया था, कैसी वीडियोस हम बनाते थे और आज देखो क्या तगड़ा कंटेंट तुम्हारे लिए बनाने हैं। तो भाई ये हसल करिए तभी तो इस मुकाम तक पहुंच पाए और तुम्हारा प्यार तो मेरे साथ है ही। अगर तुम भी मेरी तरह हसल कर रहे हो तो तुम भी अपने लिए कुछ ऐसा फ्रेम ले सकते हो फ्रॉम लेंसकार्ट, जो है लेंसकार्ट की हसलर सीरीज। अब इसका नाम हसलर सीरीज क्यों है? क्योंकि भाई साहब ये ड्यूरेबल है, ये फ्लेक्सिबल है, तुम्हारे भाई की तरह ड्यूरेबल कह सकते हैं भाई, फ्लेक्सिबल मैं इसके जितना भी नहीं हूं। Even CEO and co founder of Lenskart mister Piyush Bansal, वो भी शार्क टैंक के अंदर इसी हसलर सीरीज को पहनते हैं। और ये हसलर सीरीज आपको पावर और जीरो पावर दोनों में मिल जाएंगी। तो अगर आपको नजर का चश्मा लगा होगा मेरी तरह तब तो आप ऑब्वियसली इनको बाय कर सकते हो, लेकिन अगर नजर का चश्मा नहीं लगा हुआ और ऐसा तगड़ा फ्रेम आपको बाय करना है, फुल एकदम हसलर वाइब लेनी है, तो भी आप इसको बाय कर सकते हो। एंड इनके लेंसेज के अंदर हमारे को ब्लू लाइट फिल्टर भी मिलता है जो 90% हार्मफुल डिजिटल लाइट को ब्लॉक कर देता है। और सबसे बेस्ट पार्ट इस फ्रेम के बारे में पता है क्या है भाई, ये सुपर लाइट फील होता है हमारे फेस के ऊपर, एकदम मतलब कंफर्टेबल मामला है। एंड इसके अंदर हमारे को 11 प्लस फन कलर्स मिल जाते हैं, तो जैसा कलर आपको पसंद हो, आपके चेहरे को सूट करे, वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो आप भी अपने लिए लेंसकार्ट हसलर चेकआउट कर सकते हो एट ₹999 ओनली। एंड लेंसकार्ट की गोल्ड रश सेल चल रही है, तो लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहां पे जाके आप इनको चेकआउट कर सकते हो। एंड मेरे लिंक से आपको फ्री कॉन्टैक्ट लेंसेज भी मिलेंगे। एंड अब आ जाता है अपने कंसोल्स के ऊपर वापस। Size and portability बहुत मैटर करती है उन लोगों के लिए जो लोग ट्रैवल बहुत ज्यादा करते हैं। एंड अभी PS5 Slim की हमने वीडियो बनाई थी, लोग बोल रहे थे भैया पोर्टेबिलिटी का क्या करेंगे कंसोल के अंदर, टीवी थोड़ी साथ में उठाए घूमेंगे। भाई साहब जब आप किसी जगह ट्रैवल करते हो, वहां पे होटल में स्टे करते हो, होटल के अंदर टीवी होता है, और अगर आप gaming के बहुत तगड़े शौकिया हो, आप अपना कंसोल साथ में लेके घूमो, टीवी पे लगाओ और होटल के कमरे में दबा के gaming करो। एंड यहाँ पे Size and portability के मामले में भाई Xbox series S का साइज मेरे को सबसे बढ़िया लगता है, बैग के अंदर डालना हो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। एंड इसी के साथ अगर PS4 slim को देखते हैं, ये भी काफी ज्यादा पोर्टेबल और साइज में छोटा है। PS4 Pro हमारे को काफी अच्छा खासा बड़ा मिलेगा एंड भारी भी है ड्यू टू इट्स performance, क्योंकि performance तगड़ी निकाल के देता है, रेजोल्यूशन ज्यादा देता है, वो सारा भी हम कवर करेंगे वीडियो के अंदर। एंड मेजर डिफरेंस PS4 और Xbox में भाई Storage को लेके, PS4 के अंदर हमारे को हार्ड डिस्क ड्राइव मिलती है, वहीं पे series S के अंदर हमारे को SSD मिलती है जो कि भाई सुपर फास्ट है। Xbox series S के अंदर हमारे को इंस्टेंट लोडिंग टाइम्स मिलते हैं, फटाफट गेम ऑन हो जाती है, क्विक रेज्यूम का फीचर मिलता है, वो सब पॉसिबल है भाई इसकी SSD की वजह से। और वहीं पे PS4 के अंदर हमारे को काफी स्लो लोडिंग टाइम्स मिलते हैं, जैसे मैं GTA 5 PS4 Pro के अंदर खेल के देख रहा था, 5 से 7 मिनट लग जाते हैं गेम को लोड होने में, मतलब मेन स्क्रीन से जो गेम चलता है। और वहीं पे Xbox के अंदर भाई साहब ऐसे गेम ऑन करी, चुटकियों में लोड हो जा रही है और एकदम फटाफट धनाधन गेम खेल लो। लेकिन फिर वही बात है, Storage के साथ भाई साहब एक्सपेंस भी ज्यादा आता है। PS4 slim अगर आप बाय करते हो तो 512 GB वाला हमारे को मिलता है, PS4 Pro तो 1 TB के अंदर ही आता है। अगर आप 512 GB वाला PS4 slim लेते हो, उसके अंदर Storage एक्सपैंड करते हो तो 1 TB की HDD हमारे को आराम से 4000 रुपए की मिल जाती है। वहीं पे अगर आप Xbox Series S को देखते हो, इसके अंदर हमारे को 500 GB storage मिलती है। OS and UI को अगर साइड हटा दो तो भाई 360 GB usable रहती है। 2-3 बड़े बड़े गेम डालो और ये फुल हो जाता है। एंड अगर इसकी 1 TB की एक्सपेंशन अगर आप देखते हो ना, 15,000 रुपए की मिलती है इसकी SSD। अब वो SSD भी है इसलिए महंगी है, और Xbox के लिए स्पेसिफिकली बनाई है तो इसलिए और भी महंगी है। और जब यहाँ पे OS and UI की बात चल रही है, सबसे पहले PS4 के UI के बारे में बात कर लेते हैं। काफी बढ़िया मेरे को UI लगता है, एनिमेशन हमारे को स्मूथ मिलती हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक मिलता है हमारे को इसके अंदर, कस्टमाइज थीम्स आप डाल सकते हो, थीम्स डाउनलोड कर सकते हो आप playstation स्टोर से, उसके अंदर हमारे को डिफरेंट म्यूजिक मिलता है अलग अलग थीम के हिसाब से। ओवरऑल जो UI है ना PS4 का, वो मेरे को पर्सनली काफी सेक्सी लगता है। और वहीं पे अगर बात करते हैं Xbox Series S के UI के बारे में, तो बहुत ही सिंपल सा UI है, ज्यादा कस्टमाइजेशन वगैरह नहीं है, चलने में स्मूथ है, लोडिंग टाइम्स वगैरह बढ़िया है, लेकिन वो वाइब नहीं है जो हमारे को playstation के अंदर मिलती है। और भाई सबसे बड़ा सवाल gaming Library, क्योंकि कंसोल हम बाय करते हैं गेम खेलने के लिए, लाइब्रेरी हमारे को कैसी मिलती है वो सबसे ज्यादा मैटर करता है। पहले बात कर लेते हैं Xbox Series S के बारे में। इसके अंदर हमारे को आज की डेट में 10,000 गेम की लाइब्रेरी मिलती है, जो कि भाई काफी अच्छी खासी लाइब्रेरी है। और आज की डेट में जितने भी AAA titles हैं जो लॉन्च हो रहे हैं latest वाले, जैसे स्टारफील्ड हो गया, एलन वेक 2 ले लो, असासिन्स क्रीड मिराज हो गया, स्टार वॉर्स जेडाई सर्वाइवर हो गया, एवेटार हो गया, साइबरपंक हो गया, वो सब latest टाइटल आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। एंड जो Xbox के एक्सक्लूसिव टाइटल्स हैं जैसे हेलो हो गया, फोर्जा हो गया, क्वांटम ब्रेक हो गया या गियर सीरीज हो गई, जो मेरे को पर्सनली अच्छे लगते हैं। उसके अलावा Xbox के एक्सक्लूसिव टाइटल्स इतने अच्छे नहीं है, बट यस लाइब्रेरी आपको बढ़िया मिलेगी, अच्छे खासे आप गेम्स इसके ऊपर खेल पाओगे। लेकिन वहीं पे अगर हम playstation की बात करते हैं तो भाई playstation के एक्सक्लूसिव टाइटल्स का तो कोई मुकाबला ही नहीं है। मतलब Xbox तो उसके आगे चाय कंपनी है भाई साहब, फिर चाहे playstation इससे 5 साल ही पुराना क्यों ना हो, लेकिन भाई gaming टाइटल्स, भाई स्पाइडरमैन 2018 हो गया, Spiderman Miles Morales, God of War, God of War Ragnarok, Horizon Zero Dawn, Forbidden West, Last of Us, Uncharted series हो गई, इनफेमस हो गया, रैचेट एंड क्लैंक हो गया, डेज गॉन, ग्रैंड टूरिज्मो। और भाई इनकी लिस्ट इतनी लंबी है ना कि मतलब xbox के एक्सक्लूसिव टाइटल्स उसके आगे भाई साहब कुछ भी नहीं लगते। मतलब जो स्टोरी gaming का मजा playstation पे है ना वो xbox के अंदर उतना नहीं आ पाएगा। एक्सक्लूसिव टाइटल्स की यहाँ पे बात कर रहा हूं मैं, बाकी यूनिवर्सल लाइब्रेरी दोनों की लगभग सेम है। जैसे GTA 5 इसमें मिलेगा, इसमें मिलेगा, फार क्राई हो गया, जितने भी यूनिवर्सल टाइटल होते हैं जो PC पे, xbox पे, playstation पे, तीनों पे लॉन्च होते ही होते हैं, वो तो आपको दोनों के अंदर ही मिल जाएंगे। एंड अगर playstation की लाइब्रेरी की बात करते हैं, आज की डेट में 7000 गेम्स की लाइब्रेरी है, जो कि ये भी अच्छी खासी है भाई साहब। अब ये तो होगी करंट टाइटल्स की बातचीत, लेकिन फ्यूचर का क्या हिसाब किताब है, फ्यूचर प्रूफिंग के मामले में कौन सा ज्यादा बेटर है? भाई देखो Xbox series S हमारी 2020 की लॉन्च है और इस पे अभी और गेम्स आएंगे, कम से कम 2025 तक अभी ये रेलेवेंट रहेगा और इस पे latest गेम्स आती रहेंगी। PS4 हमारा लॉन्च हुआ था 2013 में, PS4 Fat, PS4 Pro और PS4 Slim हमारा 2016 में लॉन्च हुआ था। एंड अभी भी PS4 पे रिलीजेस आ रही हैं, जैसे latest टाइटल आप देख लो, गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक इस पे आई है, असासिन्स क्रीड मिराज हो गई, हॉगवर्ट्स लेगेसी हो गई। मतलब देखा जाए तो 2016 का कंसोल होते हुए भी अभी भी ये एक्टिव कंसोल है और इसके ऊपर गेम्स फ्यूचर में भी आएंगी, लगभग 1-2 साल तो और आएंगी, उसके बाद हो सकता है भाई इसके ऊपर गेम्स आनी बंद हो जाए। लेकिन Xbox series S ज्यादा फ्यूचर प्रूफ है, अभी 5-6 साल इसके ऊपर आप तगड़ी गेम्स एंजॉय कर सकते हो। और फ्यूचर गेम्स रिलीज होने का डायरेक्ट रिलेशन हमारी Storage पे भी है। इसके अंदर SSD है, बेटर लोडिंग टाइम्स मिलते हैं और जो latest गेम्स हैं वो रे ट्रेसिंग के साथ आते हैं, DLSS के साथ आते हैं, इसलिए SSD वाले डिवाइस उनको हैंडल कर पाते हैं, जैसे Xbox series S हो गया, PS5 हो गया। लेकिन playstation के अंदर हमारे को HDD मिलती है, जिस वजह से इसके अंदर स्पाइडरमैन 2 भी हमारे को नहीं मिली, Ratchet and Clank Rift Apart भी नहीं मिली, क्योंकि उसके अंदर रे ट्रेसिंग वगैरह का सीन था, लोडिंग टाइम्स का सीन था, इसलिए ये कंसोल उसको झेल भी नहीं पाता और सोनी उस पर रिलीज भी नहीं करता। और फ्यूचर टाइटल्स की जब बात चल रही है तो GTA 6 के बारे में बात कर लेते हैं। PS4 पे तो भाई साहब बिल्कुल भूल जाओ, GTA 6 आपको नहीं मिलने वाली। Xbox series S का भी अभी कुछ कंफर्म नहीं है, जहां तक मुझे लगता है कि इसके ऊपर आएगी क्योंकि इसके अंदर SSD मिलती है, ज्यादा पावरफुल मशीनरी है। लेकिन अगर मैं कहूं Xbox series X और PS5 उसके ऊपर तो भाई कंफर्म्ड आएगी आएगी। उसके बाद आती है गेम्स खरीदने की बात। यहाँ पे series S के अंदर कोई भी डिस्क स्लॉट नहीं मिलता हमारे को, playstation के अंदर हमारे को डिस्क स्लॉट मिलता है, जिसका हमारे को बेनिफिट मिलता है gaming के अंदर। सबसे पहले series S की बात कर लेते हैं। अगर आपको कोई भी गेम खरीदनी है तो आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से खरीदनी पड़ेगी, जो प्राइस चल रहा होगा, चाहे वो डिस्काउंट है चाहे वो डिस्काउंट नहीं है, वहीं से आप खरीद पाओगे। कोई भी सेकंड हैंड का ऑप्शन नहीं है। लेकिन playstation के अंदर भाई साहब डिस्क वाला मामला है तो आप आराम से सेकंड हैंड डिस्क बाय कर सकते हो, फिर चाहे आप OLX से बाय कर लो या बहुत सारी वेबसाइट्स है जहां से आपको प्री ओन्ड गेम्स मिल जाएंगे काफी कम प्राइस में। और बाकी आपको अगर डिजिटली गेम्स बाय करने हैं तो वो भी ऑप्शन आपको इसके अंदर मिलेगा ही, playstation स्टोर से आप वो भी बाय कर सकते हो। एंड अब अगला सवाल आता है jailbreak को लेके, तो भाई playstation हमारा jailbreak हो जाता है, latest वर्जन नहीं, पुराने सॉफ्टवेयर वर्जन पे jailbreak अवेलेबल है आज की डेट में, latest वर्जन पे नहीं है। लेकिन अगर हम Xbox series S की बात करते हैं तो भाई इसके अंदर कोई भी jailbreak, कोई भी क्रैक सॉफ्टवेयर या गेम्स आप नहीं चला सकते। और अगर आपको अपना PlayStation 4 jailbreak नहीं करना तो आप ID वाला सीन भी कर सकते हो, जिसमें आप अपने PS4 पे गेम्स खेल पाओगे ऑफलाइन, बस इंटरनेट से कनेक्ट नहीं करना होता। ऑफलाइन जितने भी गेम्स लोडेड है आपके playstation 4 के अंदर वो आप खेल पाओगे। और ये जो आईडीज है ना आपको काफी कम प्राइस में मिल जाती है मार्केट में, और तगड़े तगड़े AAA titles हमारे को इसके अंदर मिलते हैं। बस ये है कि अगर आपने एक बार जो परचेज कर लिए वो आपने खेल लिए, उसके बाद या तो आप इसको इंटरनेट से कनेक्ट करो जो आप ऑफिशियली गेम डाउनलोड करते हो, या फिर आप दूसरी आईडी परचेज करो नए गेम्स खेलने के लिए। और मान लो अगर आपको jailbreak के या फिर आईडी वाईडी वाले चक्कर में नहीं फंसना, तो आप लोगों के लिए इनकी मेंबरशिप्स भी हैं। xbox के अंदर हमारे को xbox Game Pass मिल जाता है और playstation के अंदर हमारे को PS Plus membership मिल जाती है। दोनों के अंदर सेम सिनारियो है, आपको बहुत सारे गेम्स मिलते हैं मेंबरशिप बाय करते हैं, और मेंबरशिप की प्राइसिंग भी लगभग हमारे को सेम मिलती है 6500 टू 7000 की 1 ईयर की, यानी कि 550 पर मंथ हो गया। और 550 पर मंथ में जो लाइब्रेरी हमारे को मिलती है ना, जैसे सबसे पहले PS Plus की गेम कैटलॉग ही देख लेते हैं भाई। यहाँ पे GTA 5 है, MotoGP 3 है, उसके अलावा Outlast 2 इसके अंदर गेम मिल जाएगी, उसके अलावा Just Cause 4 हमारे को मिल जाएगी, It Takes 2 भी इसके अंदर मिलती है हमारे को, Far Cry 6 भी है, Rise of the Tomb Raider और Shadow of the Tomb Raider भी इसके अंदर मिलती है, Evil Within होगी, Watch Dogs Legion, Tomb Raider का पहला पार्ट, Kena Bridge of Spirits होगी, उसके अलावा Assassin's Creed के सारे पार्ट हमारे को इसके अंदर मिलते हैं, लगभग जो पॉपुलर वाले हैं, बस Assassin's Creed Mirage नहीं मिलता इसके अंदर। एंड भाई इतनी बड़ी लाइब्रेरी है ना, मतलब 550 रुपए महीने में तोहफा है, तोहफा। उसके बाद आ गया हमारा Xbox Game Pass, इसके अंदर भी भाई इतने सारे गेम है, Far Cry 6 इन्होंने डाल रखी है, Forza Horizon 5 हमारे को मिल जाएगी, FIFA 2023 हमारे को मिल जाती है, Battlefield के हमारे को सारे पार्ट्स मिल जाएंगे। उसके अलावा GTA 5 भाई इन्होंने डाल रखी है, GTA 5 के मजे आप ले सकते हैं Xbox के गेम पास पे। हेलो के हमारे को इसके अंदर सारे पार्ट मिल जाते हैं, बैटमैन है, प्लेग टेल है, इसके अंदर ही भाई बहुत सारे गेम्स हैं। एंड ये वाली मेंबरशिप भी वैल्यू फॉर मनी है मेरे हिसाब से। और जो playstation Plus की मेंबरशिप है ना, उसके अंदर एक और बेस्ट पार्ट मेरे को लगता है, हर महीने 2 गेम्स हमारे को मिलते हैं बढ़िया बढ़िया, मतलब कभी कभी तो बढ़िया मिलता है, कभी कभी बेकार भी मिलता है। और हम उन गेम्स को क्लेम कर सकते हैं, अपनी लाइब्रेरी में ऐड कर सकते हैं, और वो लाइफ टाइम के लिए लाइब्रेरी में रहते हैं। लेकिन खेलने के लिए हमारी PS Plus की मेंबरशिप एक्टिव होनी चाहिए, तभी वो चलेंगे। उसके बाद बात आती है Accessories को लेके, तो दोनों के अंदर हमारे को सिमिलर सी Accessories मिल जाती है। लाइक आपको कंट्रोलर्स वगैरह बाय करने हो सेपरेट आप कर सकते हो, अलग अलग टाइप के कंट्रोलर्स मिल जाते हैं, अलग अलग पैटर्न वाले कंट्रोलर्स मिल जाते हैं, थीम वाले जैसे कंट्रोलर होते हैं ना। उसके अलावा अगर आपको कार रेसिंग वगैरह वाले गेम पसंद है तो दोनों के अंदर आप स्टीयरिंग व्हील भी कनेक्ट कर सकते हो। हमने हमारे चैनल पे 2 स्टीयरिंग व्हील के रिव्यू बना रखे हैं और हमने दोनों कंसोल पे टेस्ट भी कर रखे हैं। काफी मजा आता है, अगर घर में एकदम गाड़ी वाड़ी वाली फीलिंग लेनी हो तो इन कंसोल पे आप वो भी ले पाओगे। उसके बाद एक सबसे बड़ा पॉइंट जहां पे हमारा playstation एक क्लियर विनर है, वो है भाई VR games. PlayStation 4 के ऊपर हमारे को PSVR 1 का सपोर्ट मिलता है, जिसके अंदर हमारे को 400 टाइटल्स मिलते हैं आज की डेट में। तगड़े तगड़े VR games आप PS4 पे खेल पाओगे। वहीं पे Xbox Series S भैया VR ना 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 ना, वो क्या होता है हमें नहीं पता, <laughs> क्या रिमोट से खेल लो जो खेलना बस। और जिन लोगों को लगता है कि ये कंसोल सिर्फ gaming करने के लिए है, तो भाई साहब तुम गलत हो। ये एज अ मल्टीमीडिया डिवाइस भी आप यूज कर सकते हो। दोनों playstation और xbox के अंदर हमारे को बहुत सारी मल्टीमीडिया ऐप्स मिलती हैं, जैसे Apple TV हो गया, Netflix हो गया, YouTube, Prime Video, Spotify, Crunchyroll, Twitch वगैरह। तो आप इसको as a multimedia device use कर सकते हो। गेम नहीं खेलने, अपना मूवी देखो, पिक्चर देखो, आराम से चिल मारो। जरूरी है गेम खेलनी?
नहीं, वो भी जरूरी है। <laughs> उसके बाद बात आती है भाई रेजोल्यूशन की। यहाँ पे हम तीन कंसोल के बारे में बात कर रहे हैं, Xbox series S है, PS4 Pro है, PS4 Slim है, तीनों का रेजोल्यूशन डिफरेंट है। सबसे पहले Xbox से स्टार्ट करते हैं। ये हमारे को 1440p 120 Hz maximum output दे पाता है gaming के अंदर। लेकिन हाँ एक चीज है, अगर आप इसको 4K display से कनेक्ट करोगे ना तो ये अपस्केल्ड 4K चलता है, मतलब 1440p पे ही चल रहा होगा, लेकिन अपस्केल्ड 4K resolution पे आपको gaming करवाएगा। जो एक्चुअल 4K नहीं होती, 4K वाली शार्पनेस आपको नहीं मिलेगी, बट यस 1440p से थोड़ा सा बेटर आपको लगेगा। और वहीं पे बात करते हैं PS4 Slim के बारे में, तो ये 1080p 60 support करता है। 1080p 30 पे चलते हैं वैसे सारे गेम्स, लेकिन कंसोल 1080p 60 support करता है, क्योंकि कोई कोई गेम 1080p 60 वाले भी हैं जो इसके अंदर चलते हैं। एंड सोनी ने PS4 Pro भाई साहब पता क्यों निकाला था, ये आया था 4K resolution gaming के साथ, 4K 30, 4K 60 FPS। और जो गेम्स 4K resolution optimise भी नहीं है, 1080p पे चलते हैं, तो PS4 Pro उनको 4K upscale में चलाता है, जो आपको काफी अच्छे एक्सपीरियंस देंगे, जो मैं आपको इसके केस में भी बता रहा था। और ऐसा नहीं है इसके अंदर सारे गेम्स 120 हर्ट्ज चलेंगे, जो 120 हर्ट्ज ऑप्टिमाइज्ड है, 120 हर्ट्ज इसकी मैक्स कैपेबिलिटी है। एंड सेम केस हमारा PS4 Pro के साथ भी है, इसकी भी मैक्स कैपेबिलिटी 4K 60 की है, लेकिन जहां पे गेम 4K 30 पे चलने होंगे, जो हैवी गेम है, वो ये 4K 30 पे खिलवाएगा। और इन कंसोल्स पे आप सिर्फ स्टोरी gaming नहीं, ई स्पोर्ट्स gaming भी कर सकते हो। सारे AAA e sports title हमारे को मिल जाएंगे, जैसे फोर्टनाइट, एपेक्स, वॉरजोन, और साथ में हमारे को कीबोर्ड माउस का भी सपोर्ट मिलता है दोनों कंसोल के अंदर। ई स्पोर्ट्स के अंदर माउस वाउस से शॉट लेने हो आपको, कीबोर्ड से खेलना हो तो वो आप खेल सकते हो, जरूरी नहीं कंट्रोलर से ही खेल लो। और हाँ, जब कंट्रोलर की बात चली रही है, कंट्रोलर का एक्सपीरियंस भाई playstation के कंट्रोलर का मैं फैन हूँ, PS5 वाले का भी और PS4 वाले का भी, क्योंकि PS4 के कंट्रोलर में जो हमारे को लाइट मिलती है ना, जो लाइट बार मिलती है, वो अलग अलग गेम्स के हिसाब से चेंज होती है। जैसे GTA 5 में हमारे पीछे पुलिस पड़ जाती है, तो कंट्रोलर के अंदर जो लाइट बार है ना, वो ब्लू रेड ब्लू रेड ब्लिंक करने लगती है और काफी बढ़िया वाइब देती है। एंड जो कंट्रोलर के ऊपर छोटा सा स्पीकर है ना, उससे भी हमारे को आवाजें आती है, जैसे दूर से पुलिस की आवाज आ रही है, या कोई फोन पे बात कर रहा है वो वाली आवाज आ रही है, या कोई हाई पिच साउंड है गेम के अंदर, कोई ब्लास्ट है, कुछ है, वो सब हमारे को सुनाई देता है। एंड जो हैप्टिक्स है वो भी भाई प्रीमियम मिलते हैं। ओवरऑल PS4 का कंट्रोलर मेरा पर्सनल फेवरेट है, लेकिन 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 Xbox का कंट्रोलर भी ऐसा कोई खत्म नहीं है, बढ़िया हैप्टिक्स मिलते हैं, दिखने में भी काफी एस्थेटिक्स है, और इसके ट्रिगर में भी हल्की हल्की वाइब्रेशन है। PS5 जैसे अडेप्टिव ट्रिगर्स नहीं है, बट ट्रिगर्स के अंदर हल्की सी वाइब्रेशन है जो PS4 controller में हमारे को नहीं मिलती। उसकी वजह से भी मेरे को Xbox Series S का कंट्रोलर भी अच्छा लगता है। और Xbox Series S का कंट्रोलर आप अपने विंडोज से भी कनेक्ट कर सकते हो, नेटिव सपोर्ट है, मतलब डायरेक्टली सीधा भाई कनेक्ट करो और पूरी वाइब्रेशन वाइब्रेशन सब चालू। PS4 के कंट्रोलर में हमारे को थोड़ा सॉफ्टवेयर वगैरह डालना पड़ता है। मेरे चैनल पे बहुत पुरानी वीडियो मैंने बनाई थी कुछ ऐसा करके ना, वो देखना जाके, मतलब एकदम ओरिजिनल venom tech vibes मिलेंगी आपको, और sorry Venom tech and gaming. <laughs> और यहाँ पे PS4 controller का सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, वो है माइक्रो USB cable, भाई जो आज की डेट में इजीली मिलती नहीं है। एंड वहीं पर अगर Xbox के कंट्रोलर में देखते हैं तो वहां पे टाइप सी केबल मिलती है, लेकिन टाइप सी केबल से सिर्फ कनेक्शन होता है, चार्जिंग नहीं होती, क्योंकि इसके अंदर डलती है बैटरियां। तो दोनों कंट्रोलर में अपने अपने डाउन साइड्स है। और यहाँ पे जब कंट्रोलर की बात हो गई तो gaming एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं। यहाँ पे तीनों के तीनों कंसोल मैंने पीछे जो मेरे 55 इंच का टीवी लगा हुआ है इस पे कनेक्ट करके gaming करके देखी, ये अपस्केल्ड 4K चलता है, इसमें तो भाई कोई दिक्कत नहीं आती, बढ़िया दिखाई देता है। PS4 Pro हमारा नेटिवली 4K को सपोर्ट करता है, इसके अंदर सबसे बढ़िया ग्राफिक्स दिखाई देते हैं 55 इंच के टीवी के हिसाब से बता रहा हूं मैं आपको। एंड जो हमारा PS4 Slim है ये नेटिवली 1080p को सपोर्ट करता है, लेकिन 55 इंच के टीवी पे इसका 1080p भी बढ़िया दिखाई देता है। हमारे स्टूडियो में एक बंदा है अभी स्पाइडरमैन खेल रहा है इसी के साथ, यार अब ऐसा भैया कुछ नहीं पता मुझे 1080p 4K, मजा आ रहा पूरा खेलने में। मैंने कहा अच्छा ऐसा है क्या। और जब gaming एक्सपीरियंस की बात चल रही है, Xbox series S के अंदर फ्रेम रेट के मामले में थोड़ा एक प्लस पॉइंट है। सारे गेम्स हमारे 60 FPS पे चलते हैं। ये 60 हर्ट्ज वाला टीवी है, अगर आपके पास 120 हर्ट्ज वाला मॉनिटर वगैरह कुछ है तो उस पर आप ये कनेक्ट कर सकते हो। 1080p resolution को भी सपोर्ट करता है, 1440p को तो करता ही करता है। और ज्यादा FPS वाले गेम अगर आपको खेलने हैं जिसके अंदर 120 FPS का सपोर्ट है तो वो भी ये चलवा देता है। फ्रेम रेट के मामले में मैं इसको ज्यादा नंबर दूंगा। और तीनों के तीनों कंसोल के अंदर हमारे को HDR का भी सपोर्ट मिलता है। अगर आपको HDR पे gaming करनी है, अच्छी ब्राइटनेस वाला मॉनिटर या टीवी आपके पास है, 350 निट्स या उससे ऊपर की ब्राइटनेस होगी तभी HDR के मजे आएंगे, वरना रंग ऐसे फेड वेड हो जाते हैं, फिर मजा नहीं आता। और जिसके माइंड में डाउट है ना कि playstation की जो 30 FPS वाली gaming है, मतलब वो थोड़ी जिटरी फील होती होगी, जैसे पीसी पे हम गेम खेलते हैं 30 FPS में मजा नहीं आता, लेकिन PS4 के केस में ऐसा नहीं है भाई, भर भर के मोशन ब्लर डाला होता है इनके गेम के अंदर। 30 FPS वाली गेम भी इतनी स्मूथ लगती है ना, मतलब अगर पीसी से कंपेयर करते हैं तो पीसी का 30 FPS jittery है, playstation का 30 FPS बहुत स्मूथ लगता है। तो अगर तीनों कंसोल की gaming को कंक्लूड करते हैं तो यहाँ पे भाई एक्सपीरियंस बढ़िया मिलता है। अगर आप एक कैजुअल गेमर हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बस Xbox series S के अंदर ई स्पोर्ट्स टाइटल में थोड़ा सा बेनिफिट मिलता है, 120 FPS का सपोर्ट ऑलमोस्ट सारे ई स्पोर्ट्स टाइटल्स में है, जैसे एपेक्स हो गया, फोर्टनाइट हो गया, वॉरजोन हो गया, उसके अंदर 120 FPS का सपोर्ट है। तो अगर आपके पास 120 हर्ट्ज वाला है उससे ऊपर का मॉनिटर है, ये आपको ज्यादा बेनिफिट देगा अगर आप ई स्पोर्ट्स गेम्स ज्यादा खेलते हो तो। एंड भाई सवाल of the century, gaming PC versus laptop versus console, कौन सा ज्यादा बेटर है आज की डेट में अगर सिर्फ gaming करनी हो तो? अगर सिर्फ gaming करनी हो, क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि ये gaming डिवाइसेस हैं, इसमें और कोई काम नहीं हो पाएगा। अगर आपको और कोई काम करना है तो आप लैपटॉप या पीसी बिल्ड कर सकते हो। यहाँ पे सिर्फ अगर gaming की बात करते हैं तो भैया 15,000 रुपए का PS4 slim मिल जाता है और साथ में आप टीवी ऐड कर लो 40,000 रुपए का, तो आपके हो गए 55,000 रुपीज। 55,000 रुपीज में ऐसा कौन सा लैपटॉप है जो आपको PS4 level की gaming करवा देगा, जितने टाइटल्स ये चला पाता है, जैसे Uncharted, Spiderman, Last of Us 2 मैंने इसके ऊपर खेली है, गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक इसके ऊपर चलती है, भले 1080p 30 FPS चलती है, लेकिन जिस लेवल की gaming जितनी बड़ी स्क्रीन पे करवा पाता है एकदम बढ़िया स्मूथ गेम प्ले के साथ, वो भाई एक लैपटॉप या gaming पीसी नहीं करवा सकता। 55,000 रुपए के हिसाब से बोल रहा हूं। और वहीं पे अगर हम PS4 Pro और Xbox Series S को देखते हैं तो 25-25 हजार के सेकंड हैंड कंसोल मिल जाएंगे, साथ में 40,000 रुपए का 4K TV आप ऐड कर लो, 65,000 बजट बनता है। 65,000 में कौन सा पीसी और कौन सा लैपटॉप 4K या 1440p gaming करा देगा? gaming की बात करूं फिर से बता दूं, बाकी प्रोडक्टिव टास्क करना है तो पीसी ही बेटर चॉइस है, सिर्फ gaming. तो भाई ये तो हो गए सारे पॉइंटर्स। अब बात कर लेते हैं कि किसको ये कंसोल्स लेने चाहिए। तो अगर आप एक नए नए गेमर हो, नया नया gaming का शौक उठाए, तो इन तीनों में से कोई भी कंसोल आप ले सकते हो। टाइटल्स देख लो gaming वाले, जो जो मैंने आपको बताया, थोड़ा यूट्यूब पे रिसर्च कर लो कि कौन सा गेम प्ले कैसा है, कौन सा गेम कितना बढ़िया है, तो उसके हिसाब से आप चूज कर सकते हो। तीनों कंसोल आपके हिसाब से परफेक्ट रहने वाले हैं। लेकिन एक पॉइंट में series S ज्यादा बेटर है, वो है फ्यूचर प्रूफिंग, क्योंकि ये कंसोल 2020 में लॉन्च हुआ था और अभी इसकी शेल्फ लाइफ यानी कि इसका लाइफ स्पैन ज्यादा है, ज्यादा फ्यूचर टाइटल इस पे लॉन्च होंगे। PS4 पे ज्यादा टाइटल्स लॉन्च नहीं होंगे, अगले 1-2 साल बाद इसके ऊपर गेम्स आने बंद हो जाएंगे, जो पहले वाले गेम्स होंगे वो आप खेल सकते हो। इसलिए बोल रहा था नया नया gaming का शौक होता है तो भाई 7000 गेम्स की लाइब्रेरी है इसके अंदर, इसके अंदर तगड़े तगड़े एक्सक्लूसिव टाइटल्स हैं, उसके अंदर तो भाई मजा बांध ही देता है। और अगर मेरे से पूछा जाए कि मैं इन तीनों कंसोल में से कौन सा लूंगा, तो भाई मैं PS4 Pro choose करूंगा। वैसे मेरे पास PS5 भी है, PS5 slim भी है, वो बात अलग है, उसको छोड़ देते हैं, इस वीडियो के हिसाब से बात करते हैं। तो भाई मैं PS4 Pro क्यों लूंगा, वो है इसके एक्सक्लूसिव टाइटल्स जो मैंने सारे खेल रखे हैं, उनका कोई मुकाबला नहीं है। Xbox के एक्सक्लूसिव टाइटल्स तो मतलब ऐसे एकदम फीके फीके से हैं, वहां पे भाई साहब ये नंबर ले जाता है मेरी नजरों में स्पेसिफिकली। और अगर आप playstation के डाई हार्ड फैन हो मेरी तरह और आपको PS4 Pro लेने में कुछ मन में डामाडोल हो रहा है कि लूं या ना लूं, तो मैं कहूंगा अगर आप एक हार्ड कोर गेमर हो, अप टू डेट रहते हो, latest गेम्स खेलना है, latest टाइटल्स खेलना है, मतलब कोई ऐसी दिक्कत ही नहीं है, तो आप playstation 5 के लिए ही जाना, PS4 मत लेना, क्योंकि PS4 में जैसे मैंने आपको बताया थोड़े टाइम बाद ये बंद हो जाएगा, मतलब इस पे गेम्स आने बंद हो जाएंगे, क्योंकि HDD वाला मामला है ना, ना रे ट्रेसिंग ना फास्ट लोडिंग टाइम्स, वो सब चीजों में फिर पीछे रह ही जाएगा। तो बस ये था मेरी तरफ से पूरा comparison Xbox Series S versus PlayStation 4 to be specific 2024 में किसको लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए। समझ आ गया हो तो कमेंट में बताना कि भैया पूरा मजा आ गया आपकी वीडियो देख के, thank you लिख देना अगर आपकी बाइंग चॉइस बनवा दी हो। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक मार देना, ऐसा कंटेंट पसंद आता है तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाना, बेल आइकन पर ऑल नोटिफिकेशन मिस नहीं होनी चाहिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।